For more details, subscribe our channel and please hit the bell icon so you never miss an update from Top News.
इन दिनों शो ये रिश्ता क्या कहलाता है को लेकर तमाम तरह की खबरें हो रही हैं वायरल, जिनमें बताया जा रहा है कि कैसे नायरा कायरव के साथ आएगी कार्तिक के घर में वापस, यानी कि गोयनका फैमिली में वापस। स्टार प्लस ने भी एक नया प्रोमो रिलीज किया, जिसे देखकर ये साफ पता चल रहा है कि गोयनका हाउस में जल्द नायरा लौट आएगी। लेकिन नायरा की गोयनका हाउस में ये वापसी किन बड़े तूफानों को लेकर आने वाली है, उसके बारे में आज हम आपके साथ बात करेंगे। सबसे पहले वो 5 तूफान हम आपको बताएंगे जो नायरा के साथ कदम रखेंगे इस घर के अंदर। सबसे पहला तूफान ये होगा कि नायरा जिंदा है। इस सच को कबूल करना घर वालों के लिए एक बड़ी तबाही से कम नहीं होगा, क्योंकि अब घर वाले नायरा के बिना कुछ ऐसे फैसले ले चुके हैं जिनकी वजह से नायरा की वापसी उनके लिए खुशी कम और मुसीबत ज़्यादा बन जाएगी। नायरा का आना सबके लिए एक चमत्कार से कम नहीं होगा, लेकिन वो नायरा की जगह जो किसी और को देना चाहते थे, अब उन्हें उसके लिए नायरा को देनी होगी सफाई। इसलिए ये होगा वो पहला बड़ा तूफान जो नायरा के गोयनका परिवार में आते ही आ जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं आपके सामने दूसरे तूफान के बारे में। तो दोस्तों, ये दूसरा तूफान उसी के लिए है जो कि नायरा की जगह लेने वाला था गोयनका परिवार में, यानी कि वेदिका। वेदिका की जिंदगी बिल्कुल ही तबाह हो जाएगी, क्योंकि बीते 4 सालों से वेदिका अपनी पूरी दुनिया कार्तिक के इर्द गिर्द बसाए बैठी थी। वो कार्तिक के ख्वाबों के साथ बहुत खुश हो रही थी, मगर नायरा के आते ही वो ख्वाब धराशाही हो जाएंगे और वेदिका की जिंदगी पहले की तरह बेरंग हो जाएगी। इसलिए दूसरे तूफान का सबसे बड़ा नुकसान झेलना होगा वेदिका को। अब बात करते हैं तीसरे तूफान के बारे में। तो ये तीसरा तूफान होगा कार्तिक के लिए, क्योंकि नायरा अपने साथ वो सच भी लाएगी जिसके चलते वो आज से 5 साल पहले कार्तिक को छोड़कर चली गई थी। वो सच जो सिर्फ नायरा और कार्तिक जानते हैं, घर का कोई सदस्य नहीं जानता। यही सच नायरा के साथ लौटेगा और गोयनका परिवार को पता चलेगा कि क्यों नायरा ने इतना बड़ा फैसला लिया था इस घर से जाने का, और क्यों नायरा चुपचाप अपने बेटे की परवरिश अकेली करती रही, क्योंकि उसे ये डर था कि कार्तिक उसे अपनाएगा या नहीं अपनाएगा। ये तो बात हुई तीसरे तूफान की। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं चौथे तूफान के बारे में। तो दोस्तों, ये चौथा तूफान होगा सिंघानियाज और गोइंकाज के बीच। जब कार्तिक की सच्चाई खुलेगी तो जाहिर सी बात है सिंघानियाज भी गोइंकाज पर उठाएंगे कई सवाल और एक बार फिर से नक्श हो जाएगा कार्तिक के खिलाफ, क्योंकि नक्श करता है अपनी बहन से बहुत प्यार और इस बार जब कार्तिक के हाथ में दिया था उसने नायरा का हाथ, तो कार्तिक से ये वादा लिया था कि मेरी बहन की आंखों में इस बार तुम कोई आंसू नहीं आने दोगे। लेकिन कार्तिक ने ये वादा फिर तोड़ दिया और नायरा को उसने 5 सालों तक जम के रुलाया है। अब कार्तिक का दिया हुआ ये दुख नायरा तो भूल नहीं पाई है और शायद अब नक्श भी नहीं भूल पाएगा। तो इन दोनों परिवारों को एक साथ इस बड़े तूफान का सामना करना होगा जिसमें झुलस रहे होंगे नक्श और कार्तिक।
पांचवें और सबसे बड़े तूफान की बात करते हैं जो कि लेकर आएगा अपने साथ बड़ी तबाही। ये वो सच होगा जो कि नायरा पर कहर बनकर टूटेगा। घर वाले हर बात को मान जाएंगे, कार्तिक के धोखे को भी मान जाएंगे, लेकिन नायरा की इस सजा को कबूल नहीं कर पाएंगे कि उन सब से दूर रखा उसने कायरव को। कायरव को इतने सालों तक अपने परिवार से दूर रखने की सजा मिलेगी नायरा को, और इस सजा में क्या कहेगा गोयनका परिवार उससे, ये वक्त बताएगा। लेकिन ये बात तो तय है कि नायरा को इसका खामियाजा जरूर भुगतना पड़ेगा। सब्सक्राइब करें हमारा channel top news just for you ताकि आप तक शो की डिटेल्स हम पहुंचाते रहें। टॉप न्यूज़ की report।
For more details, subscribe our channel and please hit the bell icon so you never miss an update from top news.